Hello friends, welcome to India once again. आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त vacancy लेके आया हूँ, जिसकी सबसे बड़ी खास बात यही है कि यहाँ पे ना कोई एग्जाम होगा, ना ही कोई इंटरव्यू होगा सिलेक्शन के लिए, साथ ही कोई भी फीस यहाँ पे नहीं रखी गई है। ये vacancy Electronics Corporation of India Limited की तरफ से और ये Technical Officer की यहाँ पे जॉब है जो कि कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होने वाली है, जिसमें साढ़े छः सौ पोस्ट है। और डेट ऑफ बर्थ की अगर बात करें तो आपकी डेट ऑफ बर्थ 31 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद की होनी चाहिए। साथ ही सैलरी की यहाँ पे बात करें तो तेईस हज़ार रुपये पर मंथ सैलरी यहाँ पे रखी गई है। इसके साथ में आपको डीए और टीए भी मिलेगा। उसकी कंडीशन क्या रहेगी वो हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही क्वालिफिकेशन यहाँ पे क्या मांगी गई है और सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहेगा, अगर एग्जाम और इंटरव्यू नहीं होगा तो सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा वो भी इस video में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पे देखेंगे कि सैलरी के साथ अदर बेनिफिट्स यहाँ पे और क्या क्या है। तो during deployment to the site selected candidates will be eligible for TA and DA. तो जैसे ही साइट्स पर डिप्लॉय किया जाएगा आप डीए और टीए के लिए एलिजिबल होंगे। और साथ ही यहाँ पे ये भी लिखा गया है cashless medical benefits, life insurance coverage while on election duty will also be admissible as per guidelines. तो लाइफ इंश्योरेंस कवरेज होगा, मेडिकल बेनिफिट्स मिलेगा, डीए और टीए भी मिलेगा। तो बहुत ही अच्छे यहाँ पे बेनिफिट्स हैं और काफ़ी अच्छी सैलरी हो जाएगी डीए और टीए इसमें इंक्लूड करने के बाद में। तो ये मौका बहुत ही अच्छा है। और अब हम यहाँ पे बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट पीरियड के बारे में भी लिखा गया है, कॉन्ट्रैक्ट पीरियड सिक्स मंथ्स ओनली यहाँ पे लिखा गया है क्लियरली। अब बात करेंगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे फर्स्ट क्लास इंजीनियरिंग डिग्री मांगा गया है, यानी कि आपके इंजीनियरिंग में एग्रीगेट सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स होने चाहिए। और इंजीनियरिंग की डिग्री यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स और communication, electrical and electronics, electronics and instrumentation, mechanical, computer science और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपके पास में डिग्री होनी चाहिए। और ये है सिंपल सी यहाँ पे क्वालिफिकेशन। साथ ही यहाँ पे एक्सपीरियंस भी मांगा गया है, एक्सपीरियंस एक साल का होना चाहिए, जो कि अगर आपने कोई research की है या teaching की है तो वो यहाँ पे एक्सपीरियंस नहीं माना जाएगा। इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है, इंडस्ट्रियल एक्सपीरियंस आपके पास में होना चाहिए। अब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मेथड ऑफ सिलेक्शन, कि अगर एग्जाम नहीं होगा, इंटरव्यू नहीं होगा तो सिलेक्शन होगा कैसे। तो यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है eligible candidates will be issued provisional offer in order of merit based on the aggregate marks obtained in BE और बीटेक। तो जो आपने बीई और बीटेक की डिग्री जो की है, ग्रेजुएशन जो की है, उसमें जो एग्रीगेट आपके मार्क्स है उनके उसके बेस पे यहाँ पे मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी और कैंडिडेट्स को शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। उसमें अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हो तो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए डायरेक्ट ऑफर लेटर भेजा जाएगा, यानी कि आपका कोई एग्जाम नहीं होगा, कोई भी इंटरव्यू नहीं होगा, डायरेक्ट डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए ऑफर लेटर भेजा जाएगा। सिलेक्शन का मेथड है वो मैंने आपको बता दिया है। बीटेक में जो आपके एग्रीगेट मार्क्स है उनके बेस में मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी, उसमें अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हो तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुला लिया जाएगा।
बहुत ही सिंपल यहाँ पे मेथड रखा गया है, बहुत ही सुनहरा अवसर है, आप इसका फ़ायदा ज़रूर उठाएं। अगर आपके अच्छे मार्क्स है बीटेक में तो आपका सिलेक्शन आराम से हो सकता है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे मैक्सिमम एज की, तो 31 जनवरी 2021 को आपकी एज 30 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और साथ ही यहाँ पे एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा एज पर गवर्नमेंट रूल्स। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है कुछ, ज्वाइनिंग लेटर जैसे आपको इश्यू किया जाएगा उसके सात दिन के अंदर अंदर आपको ज्वाइन करना होगा। और उसके साथ ही आपको ज्वाइनिंग के टाइम पे पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट भी सबमिट करना होगा, जो कि छः महीने से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। तो ये चीज़ें ध्यान में रखने लायक है, जो कि आपको ध्यान में रखनी होगी at the time of joining. आवेदन करने की पूरी प्रक्रिया यहाँ पे लिखी हुई है, जिसमें आप केवल ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे, ऑफलाइन मोड यहाँ पे नहीं रखा गया है। साथ ही यहाँ पे ऑफिशियल साइट दी हुई है, इस साइट पे जाके आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस साइट पे जाएँ, इसमें करियर ऑप्शन पे जाएँ और करियर ऑप्शन में आपको ई रिक्रूटमेंट का ऑप्शन मिलेगा, वहाँ पे जाके आप आवेदन आसानी से कर सकते हैं। तो आवेदन करने की डेट 6 फरवरी से 15 फरवरी रखी गई है। 15 फरवरी बहुत ही जल्दी आने वाली है। 15 फरवरी को दोपहर दो बजे तक का आपके पास में टाइम है, तो दोपहर दो बजे तक आप जल्दी से जल्दी अप्लाई कर दीजिए, ज़्यादा समय नहीं है। बहुत ही अच्छा मौका है अगर आपके पास में बीटेक या बीई में अच्छे मार्क्स आपने अगर हासिल किए हैं तो इससे अच्छा मौका आपको नहीं मिल सकता। अब हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स, जिसमें ऑनलाइन आवेदन की तिथि जो है वो छः फरवरी है। छः फरवरी को दोपहर दो बजे से ऑनलाइन आवेदन करना स्टार्ट हो जाएंगे और लास्ट डेट है जो आवेदन करने की वो पंद्रह फरवरी है दोपहर दो बजे तक। दोपहर दो बजे तक पंद्रह फरवरी को आप आवेदन कर सकते हैं। बहुत ही जल्दी आपको आवेदन करना होगा क्योंकि समय बहुत कम है। और कॉल लेटर है वो इशू करने की डेट है बीस फरवरी। बीस फरवरी को आपको कॉल लेटर इशू कर दिए जाएंगे अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हो तो। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो डेट है वो 25 फरवरी से 27 फरवरी रखी गई है और उसके सात दिन के अंदर अंदर आपको ज्वाइन करना होगा, यानी कि मार्च फर्स्ट वीक में आपको ज्वाइन करना ही होगा। मार्च फर्स्ट वीक तक का टाइम है अगर आप शॉर्ट लिस्ट होते हो तो। तो ये है सबसे अच्छी बात कि ज़्यादा वेट यहाँ पे नहीं करना होगा, सब कुछ एकदम फास्ट प्रोसेस यहाँ पे होगा, अच्छी खासी सैलरी भी है। तो अगर आप क्वालिफाइड हो और एलिजिबल हो as per this guidelines, as per this official notification, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। और साथ ही यहाँ पे लिखा गया है कुछ क्वेश्चन फॉर ऑल कैंडिडेट्स। इसमें सिंपली यही लिखा गया है, कोई भी अगर आपको बोले कि मैं आपका सिलेक्शन करवा दूंगा, इसमें आसानी से करवा दूंगा पैसे लेके या कुछ और करके, तो उन चीज़ों पे विश्वास नहीं करें। यही यहाँ पे क्लियरली लिखा गया है, इसको आप पढ़ सकते हो। यहाँ पे लिखा गया है कि मेरिट बेस्ड पे ही यहाँ पे सिलेक्शन होगा और साथ ही जो सिलेक्शन का प्रोसेस है पूरा ट्रांसपेरेंट है। तो यहाँ पे किसी भी प्रकार की धांधली होने के कोई चांस नहीं है और इन बातों में भी आप बिल्कुल ना आएँ। और यहाँ पे ऑफिशियल साइट दी हुई है, इस ऑफिशियल साइट को आप या तो नोट कर लीजिए या फिर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ये ऑफिशियल साइट मिल जाएगी।
और इस ऑफिशियल साइट का जो करियर कॉलम है उस कॉलम में ही आपको इस vacancy से रिगार्डिंग पूरी इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। जो भी इंस्ट्रक्शंस आएंगे इसके बाद में वो सारे इंस्ट्रक्शंस यहीं पे आएंगे, तो इसी लिंक पे आप जाएं, कोई भी इन्फॉर्मेशन या कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो। तो फ्रेंड्स ये थी पूरी इन्फॉर्मेशन इस vacancy से रिलेटेड। और अगर फिर भी कोई इन्फॉर्मेशन मिस हो गई हो या कोई आप सजेशन देना चाहते हो, कोई आपका डाउट हो, तो इस video comment बॉक्स में comment करके आप कुछ भी सजेशन दे सकते हो या कोई भी डाउट आपका क्लियर यहाँ पे कर सकते हो। और साथ ही अगर आपको video पसंद आया, ये vacancy आपको अच्छी लगी हो, तो आप हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी प्रकार की और भी वैकेंसीज हम आपके लिए लगातार लाते रहते हैं। गवर्नमेंट जॉब की जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज होते हैं उनकी जानकारी आपको देते हैं और भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाते रहते हैं। तो हमारे चैनल DiGi IndiA को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you friends, thanks for watching this video.